या कुन्देन्दु तुषारहार धवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या श्वेतपद्मासना, या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिः देवे सदा वन्दिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्यापहा। जय माँ शारदे। आप सभी को Basant panchmi की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं हूँ राधिका और आप सभी का हमारे YouTube channel kitcatstories पर बहुत बहुत स्वागत है। आज आप जानेंगे माँ सरस्वती की पूजा Basant panchmi के दिन किस प्रकार से करनी चाहिए। Basant panchmi हम हिंदुओं का एक विशेष पर्व है। इस दिन माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है और ख़ास तौर पर यह दिन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। उदय तिथि के अनुसार इस बार साल 2023 में 26 जनवरी गुरुवार के दिन Basant panchmi मनाई जाएगी। शास्त्रों के अनुसार इस दिन माँ सरस्वती की सच्चे मन से पूजा आराधना करने से माता जीवन के सभी विघ्नों को शीघ्र ही दूर करके सफलता का आशीर्वाद देती हैं। आज के दिन से ही वसंत उत्सव की शुरुआत हो जाती है। वसंत ऋतु का आगमन इस दिन होता है। अगर आप भी अपने बच्चों की पढ़ाई में आने वाली विघ्न बाधाओं को, समस्याओं को दूर करना चाहते हैं तो Basant panchmi के दिन इस वीडियो में बताए गए तरीके से माँ सरस्वती की पूजा आप अपने बच्चों से करवा सकते हैं। ऐसा करने से माँ सरस्वती बहुत जल्द प्रसन्न होती हैं। आज के दिन माँ सरस्वती की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए सुबह उठकर अपने नित्य कर्मों से निवृत्त होकर, स्नान आदि से निवृत्त होकर पीला, बसंती या सफ़ेद वस्त्र धारण करके फिर पूजा की तैयारी करनी चाहिए। इस दिन मंदिर की और अपने घर के हर कमरे की खास तौर पर साफ सफाई रखनी चाहिए, क्योंकि जिस घर में साफ सफाई होती है, शुद्धता होती है, वहाँ पर सभी शुभ शक्तियों का वास हो जाता है। पंचमी के दिन भूल कर भी आप काला या भूरे रंग का वस्त्र पहनकर पूजा ना करें। पूजा करने के लिए गणेश भगवान की और सरस्वती माता की प्रतिमा या तस्वीर जो कुछ भी आपके पास हो उसका आप प्रयोग कर सकते हैं। इस दिन माँ शारदे की पूजा सुबह ब्रह्म मुहूर्त में नहीं बल्कि दिन में की जाती है। सूर्योदय के बाद के ढाई घंटे का समय माँ की पूजा करने के लिए सबसे उपयुक्त समय बताया गया है। सबसे पहले आपको जिस भी जगह पर पूजा करनी है उस जगह को गंगा जल छिड़क कर पवित्र कर लेना होगा। फिर एक चौकी पर साफ पीला वस्त्र बिछाकर या सफ़ेद वस्त्र बिछाकर आपको भगवान गणेश और माँ सरस्वती की प्रतिमा या तस्वीर की स्थापना करनी चाहिए। गणेश भगवान को और माँ सरस्वती को स्नान कराकर और गंगा जल के छींटे अर्पित करके फिर उन्हें वस्त्र आभूषण अर्पित करने चाहिए, उनका श्रृंगार करना चाहिए। आज के दिन पूजा में खास तौर पर पीले रंग की वस्तुओं का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। पीले रंग के फूलों से माँ का श्रृंगार किया जाता है। पूजा करते समय पीले वस्त्र धारण करके ही पूजा करनी चाहिए। यदि पीले वस्त्र ना हो तो आप सर पर पीले रंग का रुमाल रखकर भी पूजा कर सकते हैं। कन्याओं को या महिलाओं को हमेशा सर ढककर ही पूजा करनी चाहिए। भोग लगाने के लिए मीठे पीले चावल, पीली मिठाइयाँ, पीले फल, पीले ना हो तो हरे फलों का इस्तेमाल जैसे कि आंवला या बेर का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले धूप दीप जलाकर आप जो भी आपके पास नई पुस्तक है, जैसे कि बहुत से लोग इसी दिन से पहली बार विद्या आरंभ करते हैं, छोटे बच्चे स्कूल जाना आरंभ करते हैं या लिखना शुरू करते हैं, तो ऐसे में उनकी ज़रूरत का सामान जैसे कि कॉपी, पेंसिल, बुक वगैरह जो कुछ भी हो, या ख़ास तौर पर शिक्षा से जुड़े हुए जो भी विद्यार्थी हैं उन्हें अपनी पढ़ाई लिखाई से संबंधित जो भी पुस्तकें हैं, या अगर आप कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, ड्राइंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो आपको अपने कलर्स, ब्रश वगैरह मंदिर में रखने चाहिए। चौकी पर ही आप इन सभी सामग्रियों को रखें, क्योंकि इस दिन शिक्षा से जुड़े हुए या जितने भी लोग जिस भी व्यवसाय से जुड़े हुए हैं उन सभी को अपनी अपनी जो भी आजीविका के साधन हैं उनका सम्मान करके उनका भी पूजन करना चाहिए, क्योंकि ज्ञान के बिना हर व्यक्ति अधूरा है। और ज्ञान हमें चाहे वो नौकरी करने के लिए हो, किसी कंपटीशन में बैठने के लिए हो या फिर पढ़ने के लिए हो, किसी भी फील्ड में हो, वो सब हमें माँ सरस्वती के आशीर्वाद से ही प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से यदि आप संगीत के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, कोई वाद्य यंत्र यदि आप बजाते हैं, तो अपने इंस्ट्रूमेंट्स को, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को आप माँ शारदे के चरणों में अर्पित करके उनका भी पूजन करें। इस दिन आप नई पुस्तकें घर पर लेकर आ सकते हैं, नई धार्मिक पुस्तकें आप लाकर उनका पूजन कर सकते हैं। उन सभी पुस्तकों के ऊपर या जो भी वस्तुएं आपसे संबंधित हैं उनका सबका तिलक करके आपको फिर उन्हें वापस से प्रयोग में करना चाहिए। हाथ में पुष्प लेकर माँ का ध्यान करते हुए, माँ से प्रार्थना करते हुए माँ के चरणों में पुष्प अर्पित करने चाहिए। फिर माँ को हल्दी का तिलक लगाना चाहिए। भोग में आप जो भी लगाएं, यदि हो सके तो पान के पत्ते में ही आप फल या मिठाई रखकर माँ को अर्पित करें। माँ से प्रार्थना करें कि आपके द्वारा दिए गए इस भोग को माँ स्वीकार करें। माँ सरस्वती की आप स्तुति करें, विशेष मंत्रों का जाप करें। खास तौर पर कुछ खास उपाय भी इस दिन किए जाते हैं ताकि बच्चों की बुद्धि कुशाग्र हो, बच्चों का मन जिनका पढ़ाई में नहीं लगता हो उनकी एकाग्रता शक्ति मजबूत हो। और जो भी समस्याएं हैं, जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई में समस्याएं आ रही होती हैं या जो लोग कंपटीशन की तैयारी में लगे हुए हैं उन्हें बार बार असफलता ही मिलती हो, ऐसे लोगों को आज के दिन कुछ खास उपाय अवश्य करने चाहिए। ऐसे ही कुछ ज़रूरी मंत्रों के बारे में इस वीडियो में आपको मैं आगे बताऊंगी। इसके बाद आप सरस्वती चालीसा का पाठ करें, सबसे अंत में आरती करें और आरती करके आप माँ को भोग लगाएं। आप चाहें तो साथ में हवन भी कर सकते हैं और हवन करने के माध्यम से ही हमारे सभी देवी देवताओं तक, हमारे पितरों तक जो भी हव्य सामग्री है वो पहुंचती है, जिससे उन्हें बल मिलता है और उनके बल से ही हमें आशीर्वाद प्राप्त होता है। वैसे भी स्कूल कॉलेजेस में इस दिन खास तौर पर हवन किए जाते हैं, जिसमें सभी छात्रों को अपने हाथ से कम से कम ग्यारह या इक्कीस बार आहुति भी देनी चाहिए। माँ सरस्वती का ध्यान मंत्र है ओम सरस्वती मया दृष्ट्वा वीणा पुस्तक धारणीम हंस वाहिनी समायुक्ता माँ विद्या दान करो तुम्हें। और माँ सरस्वती का विद्यादायी मंत्र है सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा।
इस मंत्र का सच्चे मन से जाप करने पर इससे जो भी चीज़ें हम पढ़ते हैं, लिखते हैं, उसे याद करने में और पढ़ने लिखने में जो शक्ति और एकाग्रता होती है उसमें बहुत सुधार होता है। माँ सरस्वती का पुराणोक्त मंत्र है, या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का यथासंभव हर दिन जाप करने से नौकरी के क्षेत्र में या शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में जो लोग भी लगे हुए हैं उन्हें सफलता प्राप्त होती है। अगला जो चमत्कारी मंत्र है वो उन बच्चों के लिए है, उन विद्यार्थियों के लिए है जो ठीक से बोल नहीं पाते हैं, अपनी बात कहने में अटकते हैं, हिचकिचाते हैं और जो बच्चे तुतलाते हैं उनके लिए भी ये मंत्र खास प्रभावशाली है। ये मंत्र है वद वद वाग वादनी स्वाहा, अर्थात हे वाग्देवी, मुझ पर वाणी की शक्ति को श्रेष्ठ कीजिए। इन खास मंत्रों का जाप करने से माँ सरस्वती की विशेष कृपा प्राप्त होती है और जैसी जिसकी कामना है माँ सरस्वती उन कामनाओं को पूर्ण करती हैं। क्योंकि इस दिन हम खास तौर पर अपनी कॉपी किताबों का और माँ सरस्वती का पूजन करते हैं, तो इस दिन आप अपने घर से किसी भी तरह का कोई भी पुराना ऐसा सामान जो पढ़ाई लिखाई से संबंधित हो बाहर ना फेंके। आप इस दिन थोड़ी सी सेवादान का संकल्प भी ले सकते हैं, जैसे कि किसी ज़रूरतमंद बच्चे को आप अपना कीमती समय निकालकर निःशुल्क पढ़ाने का या उनकी पढ़ाई लिखाई के काम में आने वाली कुछ भी वस्तुओं का दान देने का संकल्प ले सकते हैं। Basant panchmi की पूजा संपन्न होने के साथ ही जो भी प्रसाद रूप में मिले उसे सभी लोगों को ग्रहण करना चाहिए और ये दिन बहुत ही पवित्रता वाला दिन होता है। इस दिन किसी भी प्रकार के तामसिक भोजन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। भूल से भी कॉपी किताबों को नहीं फाड़ना चाहिए और उन्हें पैर नहीं लगाना चाहिए। आपको बता दूं कि पूरी दुनिया में केवल हमारा देश ही एक ऐसा देश है जहां पर हम हिंदुस्तानी अगर गलती से विद्या को यानी कि किसी भी कॉपी किताब को पैर लग जाता है तो हम उस किताब को उठाकर अपने माथे से लगाकर माँ सरस्वती से क्षमा मांगते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बच्चे कुछ सब्जेक्ट्स को पसंद नहीं करते हैं। ऐसे में सरस्वती पूजन के दिन आप एक मोरपंख अपने बच्चे के हाथ से माँ सरस्वती के चरणों में अर्पित करवाएं। जब पूजा समाप्त हो जाए तब उस मोरपंख को उठाकर आप अपने बच्चे के उसी सब्जेक्ट की किताब में कॉपी में रख दें जिसे वो पढ़ने में हिचकिचाता हो या वो सब्जेक्ट उसको पसंद ना हो। ऐसा करने से जो मुश्किल सब्जेक्ट है वो भी बच्चे को पसंद आने लगेगा। और क्योंकि सरस्वती पूजन के दिन रंगोली से सुंदर मंडप सजाया जाता है, चौकी सजाई जाती है, माँ सरस्वती को अबीर का तिलक लगाया जाता है, तो जब रंगोली बनाई जाए तो उसमें आप चाहें अपने बच्चों के हाथों से रंगोली में काम आने वाले रंगों का दान करवाकर या फिर खुद से रंगोली बनवाकर माँ सरस्वती की पूजा में सहयोग जरूर करवाएं। ऐसा करने से भी माँ शारदे की कृपा प्राप्त होती है। उम्मीद है आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। Basant panchmi के दिन सुनी जाने वाली कथा और चालीसा आप हमारे चैनल पर जरूर सुनिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।